हेलो स्टूडेंट्स, चलिए आज के लेक्चर में बात करते हैं stereochemistry of addition reaction and elimination reaction. तो जब भी Stereochemistry का क्वेश्चन आता है एडिशन रिएक्शन में या एलिमिनेशन रिएक्शन में, तो हम परेशान हो जाते हैं क्योंकि वहां पर Fischer projection formula, Shewhart's projection formula, Newman projection formula, West dash formula आता है और क्वेश्चन नहीं बन पाता है, राइट। कई लोग mechanism करते हैं। तो मैं आपको आज एक टेक्निक बताने वाला हूं कि आप तुरंत, मतलब दो से पांच सेकंड, इससे ज्यादा नहीं, दो से पांच सेकंड में क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो आज के लेक्चर में तो मैं एडिशन की Stereochemistry बताऊंगा और नेक्स्ट लेक्चर में मैं एलिमिनेशन की Stereochemistry बताऊंगा, राइट। उससे पहले कुछ टर्म्स हैं जो मैंने खुद डिफाइन की है, जिस उसको आप पहले देखेंगे, ठीक है, और तभी आप वो टेक्निक सीख पाएंगे कि तभी क्वेश्चन आपके दो से पांच सेकंड में हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले कुछ बातें हैं, जैसे मैं आपको बता रहा हूं क्या Stereochemistry of addition reaction. तो आज की क्लास में मैं एडिशन रिएक्शन की Stereochemistry बताऊंगा और नेक्स्ट क्लास में मैं एलिमिनेशन की बताऊंगा। उससे पहले कुछ बेसिक्स हैं, वो बेसिक्स क्या क्या है देख लीजिए आप। तो जैसे फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट क्या है कि आपने मैथ्स तो पढ़ रखी है, सभी ने मैथ्स पढ़ रखी है। मैथ्स में आप जानते हैं इवन नंबर होता है और एक ओड नंबर होता है, ठीक है। तो यहाँ Kmistry में जो भी चीज, पहले मैं बता दूं, ओड नंबर होता है एक ओड नंबर जैसे वन थ्री फाइव लाइक this है ना, ऐसे ही बोलते हैं ना आप। तो यहाँ पे एक मैं ओड नंबर डिफाइन करूंगा और ओड नंबर किसको डिफाइन करूंगा मैं, ऑपोजिट ग्रुप को। ऑपोजिट ग्रुप, ऑपोजिट मतलब जो एक दूसरे के एंटी पोजीशन पे है, है ना, वन एटी डिग्री पोजीशन पर है, उनको मैं ऑपोजिट ग्रुप है, उनको ऑपोजिट ग्रुप बोलेंगे, उनको ओड नंबर डिफाइन करूंगा। तो डेफिनेटली जो सेम साइड वाले ग्रुप होंगे उनको मैं कौन सा नंबर डिफाइन करूंगा, बोलो, इवन नंबर। इवन नंबर किसको डिफाइन करूंगा मैं, same side group, same side group, समझ पा रहे हैं? <coughs> सेम साइड ग्रुप को हम इवन नंबर डिफाइन करेंगे। तो कुछ इसके एग्जाम्पल देखें, ये फर्स्ट हो गया, सेकंड, तो इनके एग्जाम्पल देखते हैं अपन। तो ओड नंबर वाले ग्रुप किस किस को बोलेंगे, तो जैसे मैं अगर पहले हम एल्कीन में देखें तो एल्कीन में देखें हम, तो एल्कीन में जैसे मैंने लेट से हमने लिया एम ई यानी methyl, C double bond C मिथाइल एच और ये एच। अब यहाँ पे सेम ग्रुप अपोजिट साइड है, इसको देख लो या इसको देख लो, अपोजिट साइड है, दिख रहा है आपको अपोजिट। तो अगर ये अपोजिट है तो फिर इसको मैं कौन सा नंबर डिफाइन करूंगा, बोलो जल्दी से, ऑड नंबर। समझ में आई बात? इसी तरह से अगर एल्किन में, अगर एल्किन में दोनों ग्रुप सेम साइड है तो जिसमें, इसमें तो अपोजिट थे, इसमें सेम साइड है, और सेम साइड को हम क्या डिफाइन करेंगे, इवन नंबर। इसको हम क्या डिफाइन करेंगे, इवन नंबर। क्लियर है? तो एल्किन में मैंने ऑड नंबर और इवन नंबर बता दिया। अब मैं आपको किसमें बताऊंगा, ये तो एल्किन का हो गया। अब जैसे आपने फिशर फॉर्मूला तो आप जानते हैं, और आपको मैं बता दूं चार फॉर्मूले जो आप देखते हो, फिशर, वेस्डेस, न्यूमान और शोहोर्स, उसमें फिशर सबसे इंपॉर्टेंट है, टू डी फॉर्मूला होता है, है ना। और फिशर में सारे फॉर्मूले को कन्वर्जन हम लोग जानते हैं, और नहीं जानते तो मैं आपको आने वाले लेक्चर में बताऊंगा कि किस तरह से फिशर में कन्वर्ट करना है। तो मतलब फिशर से ही सारा काम होगा आपका बेसिकली, ठीक है ना। तो अब जैसे आपको ये एक फिशर फॉर्मूला दिया है क्रॉस, अब इसमें कोई भी दो ग्रुप मैंने ले लिए, लेट से मैं इसकी बात कर रहा हूं एक्स और ये वाई, ये दोनों सेम साइड है, सेम साइड दिख रहे हैं आपने, तो इसको मैं क्या बोलूंगा, इवन, इवन नंबर डिफाइन करूंगा। और ये अपोजिट साइड है तो इनको मैं ऑड नंबर डिफाइन करूंगा। तो आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि इवन तो और भी ग्रुप होंगे, इधर वाले भी इवन होंगे। भैया ये जो इवन है ये मैंने डिफाइन किया है विद रेस्पेक्ट टू रिएक्शन, क्योंकि जब मैं रिएक्शन करूंगा, जैसे मान लीजिए मैं एल्कीन पर रिएक्शन करता हूं तो एल्कीन पर किसी रिएजेंट का एडिशन कराऊंगा तो ये एक्स वाई को जैसे मान लो एल्कीन पे मैंने जोड़ा और ये एक्स वाई दोनों सेम साइड आ गए, तो इसको मैं इवन नंबर बोलूंगा। मतलब जो रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहा है ये उस ग्रुप की बात है। Are you getting my point? जो पार्टिसिपेट कर रहा है मतलब एल्कीन में एडिशन हुआ होगा एक्स वाई का, ऐसा कुछ हुआ होगा कि एल्कीन है, एल्कीन में आपने क्या जोड़ा एक्स वाई, तो फिशर फॉर्म में क्या आ गया, वो एक्स वाई दोनों सेम साइड आ गए, ठीक है ना। तो ये पार्टिसिपेटिंग ग्रुप है, मतलब ये जुड़ गए इस तरह से। और अगर आप एलिमिनेशन कर रहे हो, ये तो एडिशन हो गया, अगर आप क्या कर रहे हो एलिमिनेशन कर रहे हो, जो कि मैं इसको डिस्कस करूंगा डिटेल में नेक्स्ट क्लास में, तो यही वाले ग्रुप, जैसे जैसे भी आप रिएक्शन का नेचर होगा, मान लो रिएक्शन का नेचर ऐसा है कि वो एक्स वाई ग्रुप को ही हटाता है, तो वो एक्स वाई ग्रुप आपके दोनों के दोनों का है, सेम साइड है, जिसको हम क्या डिफाइन कर रहे हैं, इवन। कुछ रिएक्शन का नेचर ऐसा भी हो सकता है कि जिसमें आप एल्किन पर एक्स वाई को जोड़ें वो ये बना रही होगी, जिसमें एक्स वाई कहाँ आ रहे होंगे, ऑपोजिट ऑड में आ रहे होंगे। और अगर इसके उल्टा अगर एलिमिनेशन में इसी को देख लिया जाए एलिमिनेशन में, तो एलिमिनेशन से अगर आप एल्किन वापस से बनाना चाहते हैं, अगर आप एलिमिनेशन में एल्किन इससे एल्किन बनाना चाहते हैं तो उसका कुछ अलग रिएजेंट होगा जो कि एक्स और वाई की जो यहाँ है उसको रिमूव करके इस एल्किन को बनाएगा। तो कुल मिला के ये एक्स वाई का मतलब ये नहीं है कि एक्स की कोई से भी ग्रुप नहीं, जो रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। एडिशन में एक्स वाई जुड़ रहा होगा, एलिमिनेशन में एक्स वाई निकल रहा होगा, ठीक है। ये भी हो सकता है कि कोई दूसरा ग्रुप निकल रहा हो, वो डिपेंड करेगा नेचर ऑफ रिएजेंट जो आपने लिया हुआ है, ठीक है ना। तो मुझे ऐसा लगता है कि आपने एल्किन में सेम साइड वाले ग्रुप सीख लिए, ऑपोजिट साइड वाले ग्रुप सीख लिए, फिशर में सेम साइड वाले और ऑपोजिट साइड वाले। ये फिर से बोल रहा हूं, ये रिएक्शन के नेचर पर डिपेंड करेगा कैसी रिएक्शन है, ठीक है। अब मैं आगे बात करता हूं कि हमारे पास में, जैसे मैं एडिशन की बात कर रहा हूं कि एक तो रिएक्टेंट होगा, एक रिएजेंट होगा और एक प्रोडक्ट होगा, ठीक है। एक रिएक्टेंट होगा, एक रिएजेंट होगा और एक प्रोडक्ट होगा। ध्यान सुनिए, और अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया अगर ग्रुप सेम साइड है तो उसको आपने इवन बोला है, और जो ग्रुप अपोजिट साइड है उनको आपने ओड बोला है। ध्यान रखिएगा इस बात का, ठीक। अब मैंने रिएक्टेंट लिया तो एडिशन रिएक्शन है, तो रिएक्टेंट की किसकी बात होगी, एल्किन की। तो मान लीजिए मैंने एल्किन कौन सी ली, M E C double bond C M E. कौन सी एल्किन है, सिस मतलब इवन, इवन नंबर डिफाइन किया अपन ने इसको। रिएजेंट, अब मान लो मैं कोई रिएजेंट इसमें जोड़ रहा हूं डी टू निकिल, ये हाइड्रोजनेशन की एक रिएक्शन होती है, और ये जो होता है, ये जो डी टू होता है, ये जो है सिन एडिशन करता है। सिन एडिशन का मतलब होता है सेम साइड से, सिन का मतलब सेम साइड से, या तो दोनों डी इस, इस तरफ से ऐड होंगे या दोनों डी इस तरफ से ऐड होंगे, ठीक है। तो अगर सिन है, या सिन का मतलब भी सेम साइड, सिस का मतलब भी सेम साइड, समझ पा रहे हैं बात। तो सेम साइड है तो सेम साइड के लिए जस्ट आई टोल्ड यू कि आप क्या डिफाइन करते हैं, इवन नंबर।
क्या डिफाइन करेंगे? इवन नंबर। ये भी इवन नंबर, ये भी इवन नंबर, ठीक है। ये फर्स्ट केस ले रहा हूं मैं। तो अगर आपने दोनों इवन नंबर लिया तो मैथमेटिक्स में आप जानते हैं इवन नंबर और इवन नंबर मिलके क्या बनता है, इवन नंबर ही मिलता है। जैसे टू प्लस टू या टू प्लस फोर या टू प्लस सिक्स। तो हमारा जो प्रोडक्ट मिलेगा वो ये मिलेगा। अभी मैंने आपको बताया कि एडिशन का प्रोडक्ट यही मिलेगा, फिशर में ही बनाना है। तो अगर ये भी इवन है, ये भी इवन है, तो यहाँ प्रोडक्ट भी क्या मिलेगा बोलो, इवन प्लस इवन, तो ये भी क्या मिलेगा, इवन प्लस इवन, बोलो क्या मिलेगा, even number plus even number, तो ये भी इवन नंबर। इवन का मतलब सेम, मतलब प्रोडक्ट में जो दोनों जुड़ने वाले ग्रुप हैं, मैंने अभी बोला था ये जो जुड़ने वाले हैं, जो रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, वो सेम साइड आ जाएंगे, या तो यहां आ जाएंगे, बात समझ में आ रही है, राइट में हॉरिजॉन्टल लाइन पे राइट में आ जाएंगे। बाकी ग्रुप जो है उसको आप अकॉर्डिंगली एच यहाँ, एम ई एच एच यहाँ और एम ई और एम ई यहाँ लगा दीजिए, और साथ में या तो फिर दोनों डी कहाँ आ जाएंगे, लेफ्ट में आ जाएंगे। लेकिन ये सिंगल ही कंपाउंड है, क्यों? क्योंकि इसमें इंटरनल प्लेन ऑफ सिमेट्री है। इंटरनल प्लेन ऑफ सिमेट्री होने की वजह से ये कंपाउंड ऑप्टिकल इनएक्टिव है। तो इसका जो मिरर इमेज जो आपने बनाया, दिख रहा है आपको, ये जो मिरर इमेज बनाया, ये दोनों क्या है, एक ही आइडेंटिकल है, मीजो कंपाउंड है। तो कितने काउंट होंगे, ये एक ही काउंट होंगे, है ना। ये काट देता हूं मैं, एक ही काउंट होगा। ये ये दोनों आइडेंटिकल है, दोनों आइडेंटिकल है। आगे समझ में। इसी तरह से दूसरा example, M E C H double bond H M E, इस पे भी अपन किसको ऐड करें अब, डी टू को। जस्ट I told you कि डी टू क्या करता है, सिन एडिशन, सेम साइड से जुड़ता है एल्कीन पे, या तो इधर से जुड़ेगा या ऊपर से जुड़ेगा, ठीक है, समझ रहे हैं। तो ये भी इवन नंबर होगा, सिन एडिशन है, जस्ट I told you. और यहां पे ये ऑपोजिट हो गया है, तो इसको कौन सा नंबर डिफाइन किया था हमने, ओड नंबर। तो odd number plus even number कौन सा नंबर आएगा, ओड नंबर। प्रोडक्ट में क्या आएगा, ओड नंबर। और अगर ओड नंबर आएगा तो अब हॉरिजॉन्टल लाइन पे जो डी जुड़ रहे हैं, हॉरिजॉन्टल लाइन पे बार बार बोल रहा हूं, वो कहां होंगे, ओड मतलब ऑपोजिट, ओड मतलब ऑपोजिट, ऑपोजिट मतलब ऑपोजिट हो गया हॉरिजॉन्टल लाइन। अब बाकी जो रिमेनिंग ग्रुप है आप उनको प्लेस कर दीजिए। भाई एक पर डी आया, यहाँ भी डी आया, remaining group M E H है, एम ई ऊपर, एच यहाँ, एम ई यहाँ, एम ई को वहीं वर्टिकल पे ही रखेंगे और ये एच।
इस तरह से प्रोडक्ट आप डायरेक्ट असाइन कर सकते हैं। तो एक बार डी ऐसे जुड़ा और दूसरा प्लस एक बार डी ऐसे जुड़ेगा। और आप यहाँ पे ये देखें कि इसके अंदर कोई प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है, नो प्लेन ऑफ सिमेट्री, इसमें किसी तरह की प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है। और इवन इसमें सेंटर ऑफ सिमेट्री भी आप देखते हैं तो वो भी नहीं है, सेंटर ऑफ सिमेट्री इसमें नहीं देखते, किसमें देखते हैं, स्टेगर्ड फॉर्म में, ये इक्लिप्स फॉर्म होती है। फिशर में हम सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं देखते, फिशर फॉर्म में नहीं देखते। सेंटर ऑफ सिमेट्री किसमें देखते हैं आप, वेजेस वगैरह में या स्टेगर्ड फॉर्म में। तो राइट नाउ आप कह सकते हैं जब कोई प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है तो ये क्या होगा, ऑप्टिकल एक्टिव होगा। और अगर ये ऑप्टिकल एक्टिव है तो इसका मिरर इमेज आपको दिख रहा है, क्योंकि मैंने आपको बोला कि ये ओड था, ये इवन था, तो ओड मिला तो ऑपोजिट साइड ये भी इस तरह से भी जुड़ सकता है, ऑपोजिट साइड से भी जुड़ सकता है, तो ये आपस में क्या हो जाएंगे, मिरर इमेज। दोनों अलग अलग होंगे तो कितने कंपाउंड मिलेंगे, दो, और दोनों ही आपस में क्या है, रेसेमिक मिक्सचर या फिर क्या बोल सकते हो, इनएंशियोमर। क्या है ये आपस में, इनएंशियोमर। क्लियर है एग्जाम्पल? ये दो एग्जाम्पल मैंने आपको बताया, अब दो एग्जाम्पल और ले रहा हूं, राइट। चलिए, है ना, आप स्क्रीनशॉट लेके आराम से दोबारा भी वीडियो देख के समझेंगे, है ना, कोई जल्दबाजी नहीं, जल्दबाजी नहीं करेंगे। तो मैं दो एग्जाम्पल इसके और ले रहा हूं। थर्ड एग्जाम्पल फिर से मैंने लिया एल्कीन, आप चाहें तो एल्कीन चेंज कर सकते हैं, ये लीजिए आपकी ये वाला ले लेते हैं, पी एच, पी एच, यहाँ पे एम ई, यहाँ पे एम ई, है ना, या वही रहने दे अगर कंफ्यूजन है तो। चलो उसी रिजेंबल कर पाओगे, अगर मैं एच ले लूंगा तो आप फिर सेकंड और फर्स्ट वाले से रिजेंबल कर पाओगे, कनेक्ट कर पाओगे और आप समझ पाओगे। लेने में ले सकते हैं अपन, लेकिन आपके लिए आसानी से आप सेकंड और थर्ड फर्स्ट एग्जांपल से कनेक्ट कर पाओगे, राइट। अब मैंने इसको लिया, रिएक्ट करा रहा हूं मैं B R two C C L four. अब इस रिएजेंट का काम क्या है कि ये जो है एंटी एडिशन करता है। कैसा एडिशन करता है जल्दी बताओ, एंटी। एंटी का मतलब क्या हुआ कि ये जो एल्कीन पर एक ब्रोमीन यहां से जुड़ेगा, एक ब्रोमीन यहां से जुड़ेगा, ठीक है। मैकेनिज्म एक प्रोसेस होता है, बट हमें अभी मैकेनिज्म पे नहीं जाना, हमें डायरेक्ट प्रोडक्ट असाइन करना है भैया, ठीक है। तो कुल मिला के जैसे वहां पे इससे पहले वाले में दोनों डी या तो यहां से जा रहे थे या यहां से जा रहे थे, इसमें क्या होगा, एक बी आर इधर से, एक बी आर, इसलिए एंटी एडिशन है। तो रिएजेंट का जो टाइप है वो कैसा है, एंटी, जुड़ने वाला जो ग्रुप है वो एंटी एडिशन कर रहा है, और ये क्या है आपका, दोनों सेम साइड, या इसको ले लो तो ये क्या होगा आपका, बोलो सिन, सिन बोलो या सिस बोलो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, या सिस बोलो, है ना, जनरली सिस यूज करते हैं। तो अगर ये सिस है तो इसको मैं कौन सा नंबर दूंगा, इवन नंबर। ये आपका सिस है, इसको कौन सा नंबर दिया हमने, इवन नंबर। और ये एंटी है, एडिशन कर रहा है, तो इसको कौन सा नंबर दूंगा मैं, एंटी मतलब अपोजिट, अपोजिट मतलब ओड नंबर। इसको ओड नंबर डिफाइन किया, इसको इवन नंबर, दोनों का सम जो हमें प्रोडक्ट देगा वो क्या देगा बोलो, इवन नंबर और ओड नंबर का सम क्या होता है, ओड, ओड, ओड मतलब अपोजिट, मतलब फिशर प्रोजेक्शन में हॉरिजॉन्टल पे दोनों बी आर ग्रुप कहाँ होंगे, अपोजिट में होंगे। कितना आसान है देखो, सेकंड्स में क्वेश्चन का आंसर आप दे रहे हो, ठीक। दोनों अपोजिट आ जाएंगे, ओड लिखा है, ओड से अपोजिट, ओड से अपोजिट, अपोजिट आ गया। अब रिमेनिंग यहाँ पे एच लगा दो, यहाँ एच लगा दो, यहाँ एम ई और एम ई लगा दो, मिथाइल को ऊपर नीचे रखें। इसी तरह से फोर्थ वाला एग्जांपल देखो, M E C H double bond C H M E, इसको भी आपने किससे किया, B R two C C L four. अब की ये क्या है, अपोजिट है, अपोजिट से ओड, और ये भी एंटी है, एंटी एडिशन है, एंटी एडिशन है, तो ये भी ओड, और ओड और ओड क्या होगा, ओड नंबर ओड नंबर क्या होगा, ओड नंबर ओड नंबर क्या होगा भाई बोलो, इवन, इवन का मतलब दोनों बी आर कहाँ आएंगे, सेम साइड। अच्छा, इसका एक मिरर इमेज भी आएगा, एक बार बी आर इधर इधर आया तो एक बार बी आर ऐसे ऐसे भी आएगा, जब वो ऐसे ऐसे आएगा तो इसकी क्या बनाएगा, मिरर इमेज। तो इसके कितने कंपाउंड बने यहाँ पे, दो प्रोडक्ट बने, समझ पा रहे? एक बार बी आर ऐसे ऐसे आएगा तो एक बार बी आर ऐसे ऐसे आएगा, दूसरा वाला जो उसकी मिरर इमेज होगा, और इसमें कोई प्लेन ऑफ सिमेट्री भी नहीं है, नो प्लेन ऑफ सिमेट्री। जब प्लेन ऑफ सिमेट्री भी नहीं है, ऑप्टिकल एक्टिव है, तो उसका जो मिरर इमेज होगा, तो दो हो गए ना एनेंशियोमर, एनेंशियोमर बनेंगे, या डीएल मिक्सचर बोल सकते हो या रेसेमिक मिक्सचर बोल सकते हो। इसके अंदर दोनों बी आर सेम साइड आ गए, इधर एम ई, इधर एम ई, एच एच। अब इसका जो दूसरा वाला एक बार बी आर राइट में आया तो एक बार बी आर लेफ्ट में आएगा, और जब बी आर लेफ्ट में आएगा तो आप खुद देखिए कि मिरर इमेज तो है बट इसमें क्या इंटरनल प्लेन ऑफ सिमेट्री है। अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री है तो ये इसका मिरर इमेज यही तो होगा, ये दोनों सेम है, Stereochemistry में पढ़ रखा है आपने, ये एक ही काउंट होंगे, ये एक ही प्रोडक्ट मिलेगा, ये और ये दोनों क्या है एक ही। तो देखो कितना आसान हो गया एडिशन रिएक्शन Stereochemistry में कितनी आसान हो गई। मतलब एडिशन रिएक्शन को Stereochemistry में देता है तो आप फिशर में किस तरह से तुरंत कन्वर्ट कर लेते हो। अब क्वेश्चन एक नया क्या आता है कि सर अगर मान लो हमें ऑप्शन में चार ऑप्शन देगा आपको, बी आर हॉरिजॉन्टल पे दिखे ही नहीं, हाँ कर सकता है, एग्जामिनर है वो करेगा। तो अगर बी आर हॉरिजॉन्टल लाइन पे नहीं है तो आपको तरीका आता है कि क्या करेंगे आप, इवन स्विचिंग, याद है, इवन मतलब two time switching along the same chiral centre. ये आपने Stereochemistry में पढ़ा हुआ है कि अगर बी आर मान लो जो ये भी वर्टिकल पे है और ये वाला भी वर्टिकल पे है, ठीक, तो आप क्या करेंगे उसमें इवन स्विचिंग करके उसको ट्राई करेंगे किस पे लाने का, हॉरिजॉन्टल पे लाने का, आंसर आ जाएगा आपका। चलिए बताता हूं मैं एक एग्जांपल लेके, ठीक है, ये तो सबको क्लियर है। तो एडिशन कंप्लीट हो गया। अब मैं जब ये वर्टिकल लाइन पे होंगे ऑप्शन में दिया जाएगा तो उसमें हम क्या करेंगे तो वो देखते हैं। यहाँ तो सबको क्लियर है सारी चीज। चलिए देखिए, तो वहां पे एग्जाम में क्या दिया, जैसे मान लीजिए कि आपको ऑप्शन ये वाला आंसर करेक्ट आंसर ये था, यहाँ बी आर आ रहा है एक, एक बी आर यहाँ आ रहा है, ये एच आ रहा है, इधर एम ई आ रहा है, इधर एम ई आ रहा है और इधर एच। अब क्या करें, सर ने तो बताया था कि हॉरिजॉन्टल पे होना चाहिए, क्योंकि ये जब एल्किन पे जुड़ा होगा बी आर टू, सॉरी, जब एल्किन पर, एल्किन पर जब बी आर टू ऐड हुआ होगा तो ये मिला होगा। तो बी आर तो मैंने बताया आपको हॉरिजॉन्टल लाइन पे प्लेस करना है, ऑप्शन में तो हमें ये दिया, आप क्या करें, तो इवन स्विचिंग हमें पता है, तो हम क्या करें कि बी आर टू को हॉरिजॉन्टल लाइन पे लाएं तो इसकी इसकी स्विचिंग कर दें फर्स्ट, आप जरूरी नहीं इसके साथ भी कर सकते हैं। तो पहला यहाँ पे स्विचिंग हो जाएगा, तो ये एम ई यहाँ आ जाएगा, एम ई यहाँ आएगा, बी आर यहाँ आएगा, है ना। ट्राई करें कि मिथाइल को, मतलब जैसा आपको, अ, आपने जो आंसर बनाया, आपका जो आया है इसको ट्राई करने की कोशिश करना है। मान लो ये एक आंसर है उनमें से, चार ऑप्शन में से, ठीक है ना, तो जो ऑप्शन में आंसर है उससे हमें मैच कराना अपने आंसर से, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, तो एक चेंज करेंगे तो एम ई यहाँ आएगा, बी आर यहाँ आएगा, फिर बी आर को इस एच से आप एक्सचेंज कर देंगे। समझ में आ रही बात। तो फाइनली हमारे पास में बी आर कहाँ पहुंचेगा, इधर लेफ्ट में, यहाँ क्या आ जाएगा एच, यहाँ क्या आ जाएगा एम ई।
इसमें देखें बी आर को लाए तो बी आर को मान लीजिए यहाँ लिया है, जैसा आप करेंगे एम ई को फाइनली हमें वर्टिकल पे लाना है, ठीक। एम ई को किस पे लाए, वर्टिकल पे। तो एम ई को मैं यहाँ पे ये लीजिए, ऐसे कर दीजिए जैसा आपको मन करे। ये एम ई यहाँ पे आ गया वर्टिकल पे, तो बी आर यहाँ आएगा और बी आर फाइनली कहाँ पहुंच जाएगा, दूसरा एक्सचेंज यहाँ पे होगा। ये पहला एक्सचेंज, ये दूसरा एक्सचेंज, इसमें ये पहला एक्सचेंज, इसमें ये दूसरा एक्सचेंज। तो फाइनली ये बी आर यहाँ पहुंच गया। तो आप देख सकते हो कि आपने अभी यही प्रोडक्ट मैंने जो बताया था कि आपने तो बनाया ये, बट आपको ये नहीं देगा ऑप्शन में, आपको ये देगा, और आपको इवन स्विचिंग करनी आती है। इवन मतलब two time exchange along the same chiral centre. इस कायरल सेंटर के अराउंड दो स्विचिंग कर दोगे, उससे क्या होता है कि जो आपका कंपाउंड है वो चेंज नहीं होता, वो अगर जैसा है वो वैसा ही रहेगा, ठीक है ना। तो आई होप आपको एडिशन रिएक्शन बिल्कुल अच्छे से आ गई होगी। इसकी Stereochemistry का आप कोई सा भी आप क्वेश्चन कर सकते हैं। अब क्वेश्चन ये आता है, एक और क्वेश्चन है ना, कि सर हर बार ये थोड़ी देगा, हो सकता है न्यूमान दे दे, तो भाई न्यूमान के ऑप्शन में न्यूमान दे दिया तो न्यूमान को क्या आपको फिशर में कन्वर्ट करना नहीं आता? न्यूमान को तो आता होगा। न्यूमान का कन्वर्जन हमने पढ़ रखा है, शोहोर्स का हमने कन्वर्जन पढ़ रखा है, हमने वेस्डेज का पढ़ रखा है, ठीक है। ज्यादातर क्या होता है इसके साथ कभी-कभी न्यूमान का देता है, ठीक है। तो मैं न्यूमान का भी आपको एक टेक्निक है तुरंत बताऊंगा कि कैसे न्यूमान को आप फिशर में कन्वर्ट करेंगे। तो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, और पसंद आया तो please like, share and subscribe. Thank you.